नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत। मैं virad एक बार फिर से आपके समक्ष हाजिर हुआ हूं History on Map की नेक्स्ट सीरीज को लेकर के। दोस्तों, पिछले कुछ सीरीज में लगातार आप लोग जो मध्यकालीन भारत का प्रारंभिक इतिहास है वो लगातार पढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि जो भारत पर अरब आक्रमणकारी हैं वो कैसे आए। फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया कि जो मोहम्मद बिन जो कासिम है वो कासिम के आक्रमण वगैरह सारी चीज़ें हमने उस पर डिस्कशन करी थी। उसके बाद हमने आपको डिस्कशन करके बताया कि कैसे गजनवी जो है वो भारत पर आक्रमण करने आता है, उस समय भारत की स्थिति क्या है। फिर मैंने गोरी के समय भारत की स्थिति क्या है, और फिर मैंने आपको लास्ट सेशन में ये बताया कि गोरी ने जब भारत पर आक्रमण किया तो उसकी विजय कैसे हुई। तो इसका मतलब ये हुआ कि भारत पर जो अरब और तुर्क आक्रमणकारियों ने जो आक्रमण किए, उन आक्रमणों के पश्चात अब एक ऐसा समय आ चुका था जहां पर अब एक जो इस्लामिक जो गवर्नमेंट है या इस्लामिक जो साम्राज्य है वो इस्टेब्लिश करने के लिए एक बेहतरीन पृष्ठभूमि जो है वो तैयार हो चुकी थी। तो आज के इस सेशन से शुरुआत होगी। मध्यकालीन भारत में दो बड़े हिस्से होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं दिल्ली सल्तनत और आ, मुगल काल। तो दिल्ली सल्तनत की आज से शुरुआत होगी। दिल्ली सल्तनत में सबसे पहला जो राजवंश है, आपको मालूम है कि उसे हम लोग गुलाम वंश के नाम से जानते हैं, या फिर डिफरेंट डिफरेंट उसके नाम है, slave dynasty, गुलाम वंश या मामलूक वंश, ऐसे करके बहुत सारे दास वंश, ऐसे बहुत सारे नाम हम लोग लेते हैं। और उसमें सबसे पहला नाम जो आता है वो qutubuddin aibak का होता है। दोस्तों, पिछले सेशन में भी मैंने आप लोगों को qutubuddin aibak के बारे में कुछ नाम जरूर बताए थे, आपने ध्यान से देखे होंगे, जाने होंगे, समझे होंगे। तो आज उसी qutubuddin aibak के द्वारा भारत में जो स्टैब्लिश राज्य है उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो ये जो प्रोग्राम है ये है history on map, history on map ये प्रोग्राम आप देख रहे हैं, और इसमें आज हम बात करने जा रहे हैं ऐबक, ऐबक और उसका जो राज्य विस्तार है, राज्य विस्तार, इसके ऊपर हमारी चर्चा होने वाली है। आप सब लोगों को मालूम है कि qutubuddin aibak जो है ये दास वंश का, दास वंश का पहला व्यक्ति है, पहला शासन करने वाला व्यक्ति है। हालांकि इसको लेकर के बहुत सारे डाउट्स हैं, इतिहासकारों के बीच मतभेद हैं, इसे पहला शासक, वास्तविक शासक माना जाए या माना ना माना जाए। इसको लेकर के कुछ अकाउंट्स हैं जिनके बारे में आज के सेशन में हम डिस्कशन करेंगे, पर क्योंकि ये History on Map है सो हम ऐसी हिस्ट्री को यहाँ पर ज़रूर पढ़ते हैं जो मैप के थ्रू आपको समझने में, उन लोकेशंस को जानने में सहायता करती है। अभी तक हमने नाम सुने होते हैं कि फला जगह से वो बिलोंग करता है, ढीला ढिका जगह से वो बिलोंग करता है, वो वो जगह है कहाँ एक्चुअली ऑन मैप में।
सो वो लमसम चीज मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं जिससे कि आप विजुलाइज कर सकें कि कोई कहां से कैसे आया है और कैसे जो है वो हिस्ट्री पर अपना इम्पैक्ट डालता है। तो आज के इस सेशन की हम शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि <clears throat> उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई मेरा कोड जो है वो आप याद रखेंगे। मेरा कोड है विरद लाइव, कोड आपको याद रखना है, that is Virad live, V I R A D L I V E, ठीक है। आप इस कोड को हमेशा याद रखेंगे। ये कोड आपको बोर्ड में वहां पे नीचे रिफ्लेक्ट भी होता हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। लेकिन आप सब लोगों को मालूम है कि बगैर नक्शे के तो काम चलेगा नहीं, तो हम एक नक्शा सबसे पहले बना लेते हैं। और देखिए अभी तक इतनी बार मैं आपको मैप बना करके दिखा चुका हूं कि अब आपके दिमाग में मैप छप गया होगा कि आप कैसे, आप में से कितने लोगों ने मैप्स, History on Map का मैप का प्रैक्टिस किया है, History on Map को देखते हुए ईमानदारी से बताइएगा, ठीक है, कितने लोगों ने प्रैक्टिस किया है, और ये भी बताइएगा कि कितने लोगों ने प्रैक्टिस करके अपने मैप को इम्प्रूव किया है, ठीक है। देखिए मैप बनाना बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है। भारत के नक्शे को लेकर के बहुत सारे लोग बहुत परेशान रहते हैं। आप पश्चिम भारत में एकदम गुजरात से शुरुआत करें, फिर नीचे आ जाएं, ठीक है, और फिर यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर जा करके आपको राइट मुड़ जाना है, बस इतना सा काम है। और उसके बाद इधर वाला जो नक्शा है उसकी कोई इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस, ये इधर म्यांमार उमार में चले जाइए, क्योंकि हम प्राचीन भारत का समय पढ़ रहे हैं तो अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये सब इधर उधर हैं, तो उसकी कोई खास जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे सिंध नदी इस तरीके से बहा दीजिए। सिंध नदी के लिए आपको एक बार ऐसे ऊपर जाना है और फिर इस तरफ वापस आ जाना है। यहां से नीचे एक आपको सतलज नदी बहा दी है, ठीक है, यहां से नीचे जो है आपको एक सतलज नदी लेकर के आनी है। फिर उसके बाद आपको इस तरफ जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी जो है इधर कहीं निकाल देनी है, तो ब्रह्मपुत्र नदी आपकी जो है वो बन जाएगी ऐसे करके, यहाँ पे आपकी कहीं ब्रह्मपुत्र नदी बन जाएगी, ठीक है। एक मिनट, थोड़ा सा और इसको हम फैला देते हैं, ठीक है। ये ब्रह्मपुत्र नदी हो गई, यहाँ पर इसके कई सारे ये बन जाएंगे, ब्रांचेस बन जाएंगी। यहाँ से आप गंगा ले आइए, ये गंगा नदी चली आएगी, कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पर। लीजिए गंगा नदी आ गई। गंगा के ठीक किनारे से आप बगल में थोड़ा सा आप लेकर के चले आइए यमुना नदी को। तो ये बन गया आपका मैप। बस इतने की जरूरत होती है, ज़्यादा कुछ की हमें ज़रूरत है नहीं। फिलहाल चलिए हम देखते हैं कि आज ऐबक के बारे में हम लोगों को क्या पढ़ना चाहिए। qutubuddin aibak एक ऐसा व्यक्ति जिसका जन्म जो है वो तुर्कमेनिस्तान में हुआ है। तो इसका जन्म स्थान, बर्थ प्लेस जो है, जब हम ऐबक की बात कर रहे हैं, qutubuddin aibak की बात कर रहे हैं, इसका डुप्लीकेट बना लेते हैं, है ना, आगे काम आएगा। तो qutubuddin aibak की बात कर रहे थे हम। ऐबक जो है, qutubuddin aibak जो है, इसका जन्म स्थान जो है वो क्या है, वो मैंने आपको बताया तुर्कमेनिस्तान है।
तुर्किस्तान, सॉरी तुर्कमेनिस्तान है, तुर्किस्तान, तुर्किस्तान जो है वो इसका बर्थ प्लेस है। तुर्किस्तान को आप ऐसे समझिए, ये नॉर्दर्न इंडिया है, कश्मीर वश्मीर का हिस्सा है, इसके बगल में आपको पाकिस्तान मिलेगा, इसके बगल में आपको अफगानिस्तान मिलेगा। तो भाई ये इंडिया का हो गया हिस्सा, यहाँ कहीं आपको पाकिस्तान मिलने लगेगा, यहाँ कहीं आपको अफगानिस्तान मिलेगा। अफगानिस्तान से ऊपर की ओर यहाँ जब आप निकलेंगे, चाइना का बॉर्डर जब इधर टच करेंगे, तो इधर अफगानिस्तान से ऊपर और इधर चाइना के बॉर्डर के पास में, वहां पे आपको तुर्किस्तान दिखाई देगा। ठीक है, तो आप मान के चलिए कि इधर का ये पूरा लोकेशन जो है, ये वाला जहां पे मेरी हाथ इस तरीके से मूव कर रहा है, इधर कहीं पर आपका ये तुर्किस्तान है। इसी तुर्किस्तान में एक जगह पड़ती है निशापुर। तो मैं लमसम जो है आपको बता देता हूं कि यहां कहीं पर मान के चलते हैं कि ये निशापुर है। ठीक है, ये क्या है, निशापुर है। लमसम हमने आपको बता दिया कि यहां पर निशापुर है। अब ये जगह मैंने क्यों लिखी है, उसका रीजन ये है कि जब ये अभी बच्चा था या लड़का था, एक युवा उम्र का हुआ ऐबक, माता पिता थे नहीं, तो इसको जो है ये मतलब लावारिस रहा। तो नशे नेशपुर, सॉरी निशापुर, निशापुर जो है, या इसी को नेशपुर भी कहते हैं, यहाँ पे एक काजी हुआ करते थे। वो काजी महोदय जो फखरुद्दीन नाम था उनका, काजी यानी कि न्यायाधीश, उन्होंने इनको अपनी सेवा में रख लिया और इन्होंने अच्छे से सेवा भी करी, खुश हुए काजी साहब, तो उन्होंने इसे अपने बेटे की तरह पढ़ाया लिखाया, अपने बेटे के समान स्कूल्स में भर्ती कराया, पढ़ाया लिखाया, सब कुछ हुआ। कुछ समय बाद काजी जी की डेथ हो गई। काजी जी की मृत्यु के पश्चात जो उनके उत्तराधिकारी हुए वो इसे अपने परिवार का हिस्सा नहीं माने और इसे जो है भगा दिया और उन्होंने किसी व्यापारी के हाथों इसे बेच दिया और उसी व्यापारी से मोहम्मद गोरी ने इसे खरीद लिया। गोरी कौन? गोरी गोर कबीले का शासक, जिसने अभी आपको मालूम है कि यहां कहीं पर गजनी है, यहां कहीं पर गजनी कबीला आपको देखने को मिलेगा और गजनी कबीले के ऊपर आपको मैंने बताया था कि यहां कहीं पर गोर कबीला देखने को मिलेगा। तो गोर से बिलोंग करने वाला तो गजनी है, वो यहां पर शासन जो है वो करने लगता है। गोर गजनी का शासक हो चुका है, तो निशापुर से ये गजनी में बेच दिए जाते हैं और इस तरीके से ये गजनी चले आते हैं गोरी के पास। तो जो भी युद्ध आपने मोहम्मद गोरी के देखे, प्रीवियसली जो भी युद्ध देखे आपने, चाहे वह भारत में इनिशियल इनके अटैक्स हों जिसमें ये हार इनको मिली है, या फिर बाद में तराइन का वो द्वितीय युद्ध प्रमुख जिसमें गोरी को जीत मिली, उन सब में मोहम्मद गोरी का प्रमुखता से जिसने साथ दिया वो कोई और नहीं है बल्कि qutubuddin aibak ही है। यहां तक कि ऐबक को ऐबक नाम जो है वो भी मोहम्मद गोरी ने ही दिया है।
तो गोरी ने उसको खरीदा है, ऐबक नाम दिया है, जहां जहां युद्ध लड़ने जाता है वहां वहां ये साथ में युद्ध लड़ने जाता है, प्रमुखता से साथ देता है। तराइन के द्वितीय युद्ध में अच्छी तरह से साथ दिया है। तो जब तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, आपको मालूम है कि दिल्ली के दिल्ली वाला जो जगह है, यहां पर दिल्ली है कहीं पर, ठीक है, यहां कहीं पर क्या है, दिल्ली है, और जो अजमेर है, अजमेर यहां कहीं पर है, यहां पर मान लेते हैं, ये जो अजमेर और दिल्ली के शासक हुआ करते थे पृथ्वीराज चौहान, तराइन के द्वितीय युद्ध में, तराइन का जो सेकेंड वॉर हुआ 1192 में, इसके बाद गोरी वापस चला गया, है ना। गोरी कहाँ चला गया, वापस चला गया, और वापस कहाँ चला गया, वही अपने गजनी कबीले में वापस आ गया, जहां का वो सरदार बन गया था। तो जो इधर के प्रोविंसेस जीते गए थे, उसका गवर्नर, उसका राज प्रतिनिधि जो है वो जिसे बनाया गया था, वो कोई और नहीं है, वो qutubuddin aibak है। यानी गोरी ने अपने समय में अपने जीते हुए इलाकों का राजप्रतिनिधि जो है वो मोहम्मद गोरी को, qutubuddin aibak को बनाया था। इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और जब गोरी यहां से वापस चला गया तो गोरी के वापस जाने के पश्चात बुलंदशहर, मेरठ और कोयल आपको याद होगा, याद है ना, बुलंदशहर, मेरठ और कोयल वाला जो इलाका है वो हिस्सा इसने जीता है। तो दिल्ली के आसपास ही ये सारे जगह पड़ते हैं। जैसे इन जगहों पर मान के चलिए कि ये तीन जगहें जो हैं आपकी, ये लोकेशंस हैं आपकी। अब जो तीन इलाके कौन कौन से हैं, बुलंदशहर जिसको बरन बोलते हैं, बरन यानी कि बुलंदशहर, बुलंदशहर, ठीक है, मेरठ और कोयल, मेरठ और कोयल। तो ये तीन चार जगहें आपको देखने को मिलेंगी जो आपको ध्यान रखनी है। जैसे यहां पे मान लीजिए कहीं पर मेरठ है, ये आपका मेरठ का इलाका हो गया, ये आपका मान के चलिए कि बरन हो गया यानी कि बुलंदशहर हो गया, और ये आपका अलीगढ़ हो गया, अलीगढ़, अलीगढ़ जिसको आप क्या कह रहे हैं, कोयल कह रहे हैं। तो ये कोयल यानी कि अलीगढ़, कल भी मैंने आपको बताया था अलीगढ़। तो ये दो साल के भीतर ये तीन जगहें जो हैं, यानी कि नाइन इलेवन नाइन्टी फोर तक ये सारे जगहें जो हैं qutubuddin aibak ने जीत लिए हैं दो वर्षों के अंतर्गत। और qutubuddin aibak पंजाब वगैरह जीत के गया ही है, यहाँ का गवर्नर नियुक्त हुआ है। तो आप ओवरऑल ये समझ सकते हैं कि आपका जो पंजाब का प्रोविंस है, पंजाब में आप उसकी राजधानी के तौर पर लाहौर को मान लीजिए कि लाहौर जो है उसकी राजधानी है, सपोज ये लाहौर है, ठीक है, लाहौर है, मुल्तान है, इंपॉर्टेंट जगहों में आप यहाँ पर मुल्तान मान लीजिए कि ये मुल्तान है, ठीक है, तो लाहौर, मुल्तान, अजमेर, दिल्ली, मेरठ, बरन, अलीगढ़, ये पूरे इलाके जो हैं, ये उत्तर पूर्वी इलाके जो हैं, इसका गवर्नर बनाया गया है। और ये सारे हिस्से जो हैं इन समयों तक, जिसमें आप लाहौर और आ, क्या नाम है मुल्तान को रख सकते हैं, ये पंजाब पंजाब के हिस्से में हो गए। पंजाब के हिस्से में तो मुल्तान नहीं, मुल्तान एक अलग ही हिस्सा हो गया। लाहौर को रख सकते हैं पंजाब के हिस्से में, और आपका जो है दिल्ली है, इसके अलावा अजमेर है, अजमेर जिसको अजय मेरू कहा जाता था। ये सारे प्रोविंसेस उसने जीत करके रखे हुए हैं। और इन जगहों पर एक तरीके से हम कह सकते हैं कि एक सॉलिड इस्लामिक स्टेट को एस्टैब्लिश ने किया है, यानी कि ठोस मुस्लिम जो साम्राज्य है उसको एस्टैब्लिश कर दिया है इन दो वर्षों में। दो वर्षों बाद चंदावर का युद्ध होता है कन्नौज। कन्नौज का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो आप मान के चलिए कि यहीं कहीं आपको कन्नौज जगह देखने को मिलेगी, इस जगह पे कहीं पर कन्नौज, ठीक है। अब ये जगह कन्नौज है, यहां कहीं आपको जो है आ, काशी देखने को मिलेगा इसी जगह पर, ठीक है, काशी है। तो ये जो जगहें हैं आपको ध्यान रखनी है थोड़ी सी। ये जगह आपकी कहीं पर काशी है, मान मान लेते हैं ये काशी वाली जगह है। थोड़ा ज़्यादा नीचे हो गई क्योंकि लिखने की वजह से बड़ा बड़ा जगह हो गया है, पर लमसम आप मान सकते हो कि काशी वाली जगह हो गई है। अब देखिए <clears throat> कि ये सारे इलाके जो हैं वो qutubuddin aibak के पास में प्रेजेंट टाइम में है। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ है, आपको मालूम है 1194 तक ये सारी चीज़ें। और चंदावर का जब युद्ध हुआ तो चंदावर के युद्ध के बाद आप देखेंगे जो कन्नौज वाला इलाका है वो भी आपके पास में आ गया, काशी भी आ गया, बनारस जिसको आप बोल सकते हैं, वाराणसी भी आ गया। तो ये सारे इलाके भी उसने जीत लिए। ग्यारह, अब जब ये सारे इलाके जीत लिए तो उसके बाद फिर गोरी वापस चला गया। जब गोरी फिर वापस चला गया तो जो गोरी शुरुआत में हारा था, यहां पर एक जगह हुआ करती थी जिसको मैंने आपको बताया था अनहिलवाड़ा। यहां पर एक जगह होती थी अनहिलवाड़ा। अनहिलवाड़ा को वो हार गया था, लेकिन इसने फिर से अनहिलवाड़ा को जीत लिया है। अनहिलवाड़ा को इसने क्या कर लिया है, जीत लिया है। बुरी तरीके से भीमदेव को पराजित किया, भीमदेव वहां से भाग गए, उनके सेनापति मारे गए। तो इस तरीके से वो, और फिर पूरब में आगे बढ़ते हुए कालिंजर है जिसमें परमंदी देव शासन कर रहे हैं, 1202, 1203, 1202, 1203, इसमें जो है आपको कालिंजर, कालिंजर जगह देखने को मिल रही है जिसमें परमंदी देव हैं, ये पराजित हुए हैं। यहां पर आप देख सकते हैं जयचंद पराजित हुआ है, यहां पर आप देखते हैं कि पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान पराजित हुए हैं। ये सारे नाम आपको यहां पर याद रखने होते हैं, ठीक है। तो आ, आप मान के चलिए कि यहीं कहीं आपको कालिंजर देखने को मिल जाएगा। इस जगह मान के चलिए कि कालिंजर है, कालिंजर, ठीक है। तो ये इलाके भी उसने जीत लिए हैं, महोबा, कालिंजर, आपका नाम क्या है, ग्वालियर, ये सब सब उसने पता कर लिया। इसी समय ये ये तो पूरब के सारे हिस्से हो गए, उत्तर पूर्व के। अगर हम पश्चिम की तरफ चले जाते हैं तो पश्चिम की तरफ आपको मालूम होगा कि इख्तियारुद्दीन थे, है ना, आपको याद है इख्तियारुद्दीन। आ, मैं इनका नाम भी यहीं पर लिख देता हूं, इख्तियारुद्दीन का, इख्तियारुद्दीन। इख्तियारुद्दीन खिलजी जो है, इसने बंगाल को विजित कर लिया है और बिहार को विजित कर लिया है। बंगाल और बिहार को विजित करके यहां पर अगर आप देखेंगे तो जो लखनौती शहर है बंगाल में और बिहार वाले हिस्से में, आपने देखेंगे कि लखनौती है, इसको जीत लिया है उसने। लखनौती, लक्ष्मणपुर जिसको कहते थे, लक्ष्मणवती शहर जिसको कहते थे, यहां पे कहीं पे तकरीबन आपको लखनौती जो है वो जगह देखने को मिल जाएगी। ये ये आपको लखनौती इस जगह पर कहीं पर देखने को मिल जाएगी। तो लखनौती को जीत लिया है, जीत लिया है ना, लखनौती को प्राप्त कर लिया है उसने, लखनौती शहर को जीत लिया है इख्तियारुद्दीन बख्तियार खिलजी ने। ओदंतपुरी जगह है, ओदंतपुरी को जीत लिया है, ओदंतपुरी जगह है, ओदंतपुरी को जीत लिया है, ओदंतपुरी। अब ये भी अगर आप देखें तो ये सब qutubuddin aibak के समय में ही हुआ है। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि qutubuddin aibak का दावा भारत के अंदर अगर आप देखेंगे तो उत्तर में लाहौर से लेकर के दक्षिण में अनहिलवाड़ा और कलिंजर तक है, या लाहौर से लेकर कलिंजर तक। और पश्चिम में आप देखिए कि जो थाटा वगैरह का जो इलाका है जिसको आप सिंध कहते हैं, ये सब भी यहीं पर, ठीक है। तो ये थाटा या अनहिलवाड़ा वाला जो इलाका है, सिंध वाला जो इलाका है, यहां से लेकर के लखनौती तक पूरा का पूरा दावेदारी किसकी है, पूरी की पूरी दावेदारी ये qutubuddin aibak की है। ये पूरी दावेदारी qutubuddin aibak की आपको देखने को मिलती है। लेकिन ये जो दावेदारी आप देख रहे हैं ये सब मोहम्मद गोरी की मौजूदगी में है। इस समय मोहम्मद गोरी मौजूद हैं भाई, 1206, 1203, 1202 से 1203 की बात है। और qutubuddin aibak का जो टाइम शुरू होता है शासक के तौर में वो 1206 से 1210 का है।
यानी कि अभी जो इसने चीजें ऑक्यूपाई करी हैं वो जो चीजें हैं वो गवर्नर्स के तौर पर हैं, राजप्रतिनिधि के तौर पर हैं। 1206 में qutubuddin aibak को सत्तारूढ़ होने का मौका मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि 1206 में ही गोरी की मृत्यु हुई है, उसको मार डाला गया था। तो ये 1206 से पहले की स्थिति है जो आपने यहां पर समझ ली, इसमें कोई दो राय नहीं किसी को, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। अब जरा देखिए यहां पर जितनी भी चीजें आपने पढ़ी ये सारी चीजें रिपीट होंगी थोड़ी सी। उसका रीजन ये है कि अभी गोरी 1206 में जब गद्दी पर बैठेगा तो उस समय उसके पास क्या है, लेकिन पहले गद्दी पर बैठने के लिए एक छोटी सी कहानी है, कुछ रेफरेंसेज हैं, जैसे उत्तराधिकारी इसको माना जाए या ना माना जाए। तो मैंने कहा कि उसके कुछ अकाउंट्स हैं, उनके अकाउंट्स के ऊपर अगर एक नजर डालें हम, ठीक है, इनके अकाउंट्स के ऊपर अगर हम एक नजर डालें तो जैसा कि मैंने आपको बताया, देखिए ये 1206 से 1210 जो है वो किसका शासनकाल है? वो शासनकाल है आपका qutubuddin aibak का। अब ऐबक शासक 1206 में बन रहे हैं, इसे एक्सेप्ट किया जाएगा या इसे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, इसके लिए एक उदाहरण है तारीख मुबारक शाही, तारीख ए तारीख मुबारक शाही। हालांकि ये किताब बहुत बाद में लिखी गई, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन फिर भी तारीख मुबारक शाही ये कहती है कि ऐबक जो है वो उत्तराधिकारी बना, उत्तराधिकारी घोषित किया गया और इसे उत्तराधिकारी घोषित स्वयं ऐबक ने किया था, माफ कीजिएगा गोरी ने किया था। ये तारीख मुबारक शाही का मानना है। लेकिन दूसरी तरफ जो ये भारतीय प्रांत हैं, इसका उत्तराधिकारी, या यूं कहें कि इसका उत्तराधिकारी नहीं, या यूं कहें कि गजनी का उत्तराधिकारी, गजनी का जो वंश है जिसपे गोरी शासन कर रहा था, तो उसका उत्तराधिकारी गोरी के बाद कौन हुआ, उसके बारे में तबकात नासिरी एक रचना है, तबकात ए नासिरी। आप लोग जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे, कोई जिसको आता है वो तो डायरेक्टली पता है, इसको नहीं आता जरा सर्च करके बताइए, थोड़ी मेहनत कीजिए आप भी कि तारीख फिरोज शाही और तबकात ए नासिरी के लेखक कौन है, रचनाकार कौन है। तबकात ए नासिरी में यह कहा गया कि ताजुद्दीन यालदौज, ताजुद्दीन यालदौज ये जो है गजनी का उत्तराधिकारी होगा, इसे उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी दिखाया गया है। जबकि तारीख मुबारक शाही में ऐबक जो है उसको उत्तराधिकारी बनाया गया, ऐसी बात लिखी गई, ऐसी बात कही गई। पर कहानी यही नहीं खत्म होती है, एक और अकाउंट है जिसका नाम है मिनहदुस सिराज। तो मिनहदुस सिराज जो है ये रचना किसकी है ये भी आप बताइएगा। ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट अकाउंट्स हैं। इसमें यह कहा गया है कि गोरी ने अपना उत्तराधिकारी, गोरी ने किसी व्यक्तिगत को व्यक्तिगत को उत्तराधिकारी नहीं चुना, उत्तराधिकारी नहीं चुना, नहीं चुना। ये एक चीज उन्होंने कही है। इसके बारे में कहा जाता है कि आपका उत्तराधिकारी कौन होगा, ऐसा जब मोहम्मद गोरी से पूछा गया तो गोरी कहता है कि अन्य शासक होंगे जिनके एक दो बेटे होंगे जो अपने किसी एक को उत्तराधिकारी बनाने के बारे में सोचते होंगे। मेरे तो हजारों पुत्र हैं, ये अपने दासों को अपना पुत्र मानता था और ये सारे पुत्र मेरे पूरे गजनी साम्राज्य पर, मेरे पूरे गोरी साम्राज्य पर मेरे नाम से शासन करेंगे, मेरे नाम का खुतबा पढ़ेंगे और इसे हमेशा अमर रखेंगे। ये बात उसने कही है। इसका इससे यह साबित होता है कि कोई एक को इसने राजप्रतिनिधि भी, मतलब एक को भी अपना उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया है, सबको किया है। तो ये तो अलग तरीके की बात हो गई। बहरहाल जो भी हो, जब 1206 में गोरी की डेथ हुई और इसकी खबर जैसे ही qutubuddin aibak को लगी, तो ऐबक जो कि पहले से ही राजप्रतिनिधि था, उसने तुरंत अपने आप को स्वतंत्र साम्राज्य स्टैब्लिश करते हुए अपने आप को शासक घोषित कर दिया। और जैसे ही गोरी की मृत्यु हुई तो जो लाहौर वगैरह का जो इलाका है, जो डायरेक्ट गजनी कबीले के अंतर्गत आता था, क्योंकि वहां पर सीधे शासन था गजनी का, उसने तुरंत लाहौर के ऊपर आक्रमण करके लाहौर को जीत करके डायरेक्टली अपने कंट्रोल में कर लिया और उसे अपनी राजधानी बना लिया। तो गोरी की मृत्यु के बाद ऐबक ने सबसे पहले क्या किया है, गोरी की मृत्यु के बाद, गोरी की मृत्यु के बाद तुरंत क्या किया, तुरंत लाहौर पर लाहौर पर कब्जा कर लिया। अब आप सोच रहे होंगे कि लाहौर तो पहले से ही था, तो लाहौर जो पहले से था वो सब चीज जो है वो गोर या गजनी के अंतर्गत है। ये सेंटर, ये मुल्तान, दिल्ली, अजमेर, मेरठ, कलिंजर, ये सब इसी गजनी का हिस्सा है। लेकिन गोरी के समय में गोरी खत्म हो गया तो जो इसका शासक बनेगा ये राज्य उसके हो जाएंगे। तो उसने इधर यहां पर आकर के लाहौर को कब्जा किया, गजनी को भी प्राप्त करना चाहा है, लेकिन गजनी में दिक्कत है। मैंने आपको नाम बताया ना कि इधर देखिए ताजुद्दीन यालदौज हैं, ये भी उत्तराधिकारी के दावेदार हैं। तो सबने अपना अपना राज्य जल्दी से अपने आप को घोषित किया है। लाहौर पर चढ़ाई कर दी, लाहौर को जीत लिया, अपने को राजा घोषित कर लिया, अपने नाम का खुतबा पढ़ लिया। जैसे ही उसने अपने नाम का खुतबा पढ़ा तो जो यहां पर जो दावेदार थे उन्हें यह बात बर्दाश्त कैसे होगी, उन्होंने यह बात बर्दाश्त नहीं करी और उसे शासक मानने से इनकार कर दिया।
और इसी क्रम में ताजुद्दीन यालदौज जो है वो गजनी का सम्राट बन बैठा। ताजुद्दीन या, यालदौज जो है इसके पास में क्या आया, इसने जो है गजनी को प्राप्त कर लिया। तो अब देखिए लाहौर में कौन है, लाहौर में आपको कौन देखने को मिलेगा, लाहौर में आपको मिलेंगे ऐबक। और गजनी वाला जो हिस्सा है वो किसके पास गया, वो हिस्सा तुरंत ले लिया किसने, ताजुद्दीन यालदौज ने। अब देखिए ताजुद्दीन यालदौज को क्या गजनी हराना नहीं चाहेगा, आ, क्या गोरी हराना नहीं चाहेगा, क्या गजनी प्रांत को अपने हिस्से में नहीं करना चाहेगा जिससे कि कोई परेशानी ना हो? बिल्कुल करना चाहेगा। लेकिन यहीं पर एक चीज और ध्यान रखना है कि गजनी का सम्राट बनते ही यालदौज ने अपने पक्ष में एक व्यक्ति को किया जिसका नाम था महमूद, और महमूद जो है वो फिरोज कोह का रहने वाला था। तो यालदौज ने क्या किया है, यालदौज ने आ, फिरोज कोह के एक शासक हुआ करते थे, फिरोज कोह के एक शासक हुआ करते थे। फिरोज कोह जगह है, आ, निशापुर के दक्षिण में ही जगह पड़ती है फिरोज कोह। मैं आपको यहां पर कहीं पर दिखा देता हूं कि मान के चलिए कि यहां कहीं पर फिरोज कोह है, ठीक है, यहां कहीं पर फिरोज कोह ये जगह है। सपोज अगर यहां कहीं पर फिरोज कोह जगह है तो इसी फिरोज कोह के एक शासक हुआ करते थे जिनका नाम था महमूद, जिनका नाम क्या था, महमूद। अब ताजुद्दीन यालदौज ने क्या किया है, फिरोज कोह के इसी महमूद से समर्थन प्राप्त कर लिया है। यानी कि महमूद इस बात का समर्थन करता है कि गोरी जो है वो गजनी का शासक नहीं है, यालदौज जो है वो गजनी का शासक है। इसी दौरान एक और कैरेक्टर आता है जिनका नाम है नसीरुद्दीन कुबाचा। नसीरुद्दीन नसीरुद्दीन कुबाचा, उन्होंने भी गजनी राज्य के अंतर्गत आने वाले, ये गजनी राज्य के अंतर्गत सारा आ रहा है, गजनी राज्य के अंतर्गत आने वाले, अब गजनी को गजनी नहीं कहेंगे, गोर कहेंगे, तो गोर राज्य के अंतर्गत आने वाले इस हिस्से में एक बड़ा हिस्सा है मुल्तान का। इन भाई साहब ने अपने आप को मुल्तान से स्वतंत्र घोषित कर दिया और ये वहां के शासक बन बैठे। इसका मतलब ये हुआ कि जब गोरी गद्दी पर बैठेगा तो गोरी के सामने गजनी और मुल्तान, यानी कि ताजुद्दीन यालदौज और नसीरुद्दीन कुबाचा, ये दो लोग जो हैं एक विशेष तरीके से, एक आपत्तिजनक तरीके से युद्ध करना पड़ेगा इन्हें, तब जाकर के अपने आप को स्टैब्लिश कर पाएंगे। तो ये मुसीबतों के तौर पर चीजें इसके सामने आती हैं, ये संकट है इनके सामने। लाहौर को हमेशा गजनी का हिस्सा माना जाता रहा है कि लाहौर जो है वो गजनी का ही अंग है, मुल्तान गजनी का ही अंग है, मुल्त, अंग है। मुल्तान से के को केंद्र में रख के हम पढ़ाई नहीं कर रहे, हम तो ऐबक यानी कि लाहौर को केंद्र में रख करके पढ़ाई कर रहे हैं। तो लाहौर गजनी से अलग नहीं हो सकता। इसका मतलब या तो गजनी लाहौर एक हो जाए या लाहौर गजनी एक हो जाए। सीधा सा मतलब है कि या तो ऐबक जीत जाएं या, या, या ताजुद्दीन यालदौज जीत जाएं। दूसरी बात यह है कि इस्लाम में उस समय एक परंपरा है कि जो दास है वो दास जो है वो शासक नहीं बन सकता, और ऐबक जो है उसको दासता से मुक्त नहीं किया था मोहम्मद गोरी ने, और इसीलिए आगे चल करके लोगों ने, और फिर इन्होंने लाहौर को अपनी राजधानी बनाया था। किन्होंने? ऐबक ने। ऐबक ने लाहौर को क्या बना लिया था? अपनी राजधानी बना लिया था। अब लाहौर को राजधानी क्यों बनाया था जबकि दिल्ली सल्तनत हम पढ़ रहे होते हैं? तो देखिए, दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान मानने में इसीलिए हेजिटेशन होता है इसको आ, कि इतिहासकारों को कि इसको दिल्ली सल्तनत का सुल्तान माना जाए कि ना माना जाए। एक तो ये इस्लामिक रूल के अकॉर्डिंग दास है और दास सुल्तान नहीं बन सकते, गवर्नर बन सकते हैं तो बने थे, गवर्नर को सुल्तान कैसे कह सकते हैं? दूसरी बात यह है कि शासन भी दिल्ली से नहीं कर रहे हैं, लाहौर से कर रहे हैं। राजधानी लाहौर है। लाहौर राजधानी इसलिए किया गया था क्योंकि गजनी से निकटता है, अगर दिल्ली से करेंगे तो लाहौर गजनी के निकट पड़ जाएगा, कभी भी इसके प्रभाव में आ सकता है या मुल्तान के प्रभाव में आ सकता है, तो इसलिए उसने अपनी राजधानी वहां पर बनाई है। तो अब इन सब चीजों को देख करके ऐबक और यालदौज के बीच में सत्ता को लेकर के युद्ध होना तय हुआ। 1208 में, 1208, 1208 में, 1208 में आप देखेंगे कि युद्ध हुआ, और ये युद्ध किसके किसके बीच हुआ? ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक और यालदौज के बीच में। यालदौज, ताजुद्दीन यालदौज के बीच में यह युद्ध होना तय हुआ। इस युद्ध में शुरुआत में यालदौज की हार हो गई, और यालदौज की हार के साथ ही लाहौर से इसने चढ़ाई करी जब गजनी के ऊपर, तो गजनी में ये हार गया ताजुद्दीन यालदौज। और ताजुद्दीन यालदौज का जो समर्थक महमूद था, उस महमूद को भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी तरफ कर लिया और उससे अपने नाम का छत्र और ये सारी चीजें उसको दे दी, शॉल कंबल जो भी निशानी के तौर पर दिया था वो सब दिया, और उससे एक पत्र साइन करा लिया कि तुम अपना शासन हमारे अधीन स्वीकार करोगे। तो इसने स्वीकार कर लिया। तो जो समर्थक अब इनका था वो समर्थक ऐबक का हो गया। लेकिन कुछ ही समय के पश्चात कुछ ही समय के पश्चात यालदौज ने गोरी को फिर से परास्त किया और परास्त करके जो गोरी कह रहे हैं सॉरी ऐबक को ऐबक को फिर से परास्त किया और ऐबक को वहां से निकल करके भागना पड़ा। यानी थोड़े समय के लिए लाहौर का कब्जा गजनी पर हुआ, लेकिन गजनी कबीले से यालदौज ने अपनी सेना को फिर से मजबूत करके कुतुबुद्दीन ऐबक को वहां से निकाल दिया। और इस प्रकार अब यह तय हो गया कि गजनी कबीले का सेपरेशन हो चुका है, गोर साम्राज्य बढ़ चुका है। गोर साम्राज्य में गजनी से शासन जो हो रहा है वो शासन गोर के शासन के अंतर्गत माना जाएगा, जिसका रिप्रेजेंटेटिव यालदौज है। तो उसने कहा कि भाड़ में जाओ, हम करेंगे यहां से शासन लाहौर से, और यहां से शासन जो चलेगा हमारा स्वतंत्र शासन चलेगा। यह शासन गोरी का हो या ना हो, लेकिन ऐबक का जरूर होगा। इस तरीके से एक स्वतंत्र शासन की शुरुआत इसने लाहौर से कर दी और शेष हिंदुस्तान का जो हिस्सा है उसका केंद्र जो है इसने लाहौर को बना दिया। इस क्रम में इससे इनके जो है जो जो खिलजी है उससे भी युद्ध होते हैं, तो ये सारा उसमें खिलजी पराजित हो जाता है, तो ये सारा हिस्सा भी इसी के हाथ में आ जाता है। तो यहां से हम ये कह सकते हैं कि लाहौर से उसने स्वतंत्र हिंदुस्तान को चलाने का जो सपना देखा वो पूरा हुआ। हालांकि उसमें गजनी भी शामिल करना चाहता था ये, लेकिन वो गजनी शामिल नहीं कर पाया। गजनी अलग स्वतंत्र है और गजनी के अंतर्गत, गजनी से होने वाले गोर के शासन के अंतर्गत लाहौर अब पृथक हो चुका है। लाहौर से लेकर के आगे के हिस्से, इसमें मुल्तान का भी युद्ध होगा आगे, वो एक अलग बात है, लेकिन इतना बड़ा हिस्सा निस्संदेह जो है वो इनकी लिस्ट में आ जाता है। तो आप ओवरऑल अगर आप देखोगे तो तकरीबन आप ये पूरा जो हिस्सा है, देखिए ये जो पूरा हिस्सा है यहाँ वाला, ये जो पूरा हिस्सा है इस तरह वाला, मैं लगभग लगभग इसको कवर करने का प्रयास करूंगा। ये जो हिस्सा है ये ये आ चुका है किसके पास में, ये जो हिस्सा है ये आ चुका है पूरा कुतुबुद्दीन ऐबक के पास में। ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया शासन शासन किया जाने वाला हिस्सा है। अब इसी में एक मिनट जरा रुकिएगा। अब देखिए इसी में आप दूसरा हिस्सा भी जोड़ना चाहें कि अगर हम पूरा का पूरा जो गोर जो साम्राज्य है वो वो कहाँ था, अगर हम उसको जोड़ना चाहें तो जरा देखिए वो जुड़ेगा वो कुछ इस तरीके से।
वो आपका तकरीबन इस तरीके से जुड़ता हुआ नजर आएगा। ये ये जो पूरा हिस्सा है ना, ये जो पूरा हिस्सा है, ये ये गोर का हुआ करता था। यानी कि आप इसको अगर देखना चाहते हैं तो मान के चलिए ये वाला जो पूरा हिस्सा है, ये से लेकर के यहां से लेकर के यहां तक का जो ये पूरा हिस्सा अब आप देख रहे हैं, ये कभी गोर के अंतर्गत आया करता है। इसमें मुल्तान उल्तान सब शामिल कर लीजिए। लेकिन अब इधर वाला हिस्सा अलग हो गया है, इधर वाला हिस्सा अलग हो गया है, इसीलिए हिंदुस्तान का हिस्सा जो है वो इधर लाहौर मुल्तान वाले इलाके से शुरू हुआ और इसके पीछे ये अफगानिस्तान का हिस्सा आज भी बना है और उसके पीछे के हिस्से दूसरे तरीके के बने हुए हैं। तो भारत में स्वतंत्र सुल्तान शाही जो है वो कहते हैं कि ऐबक के समय से शुरू हो गई, लेकिन ऐबक को स्वतंत्र सुल्तान मानने से इनकार करना थोड़ा आसान है क्योंकि उसके पक्ष में कुछ तर्क हैं। जैसे qutubuddin aibak जब गद्दी पर बैठे तो एक स्वतंत्र सुल्तान की तरह अगर शासन कर रहे हैं तो इनके स्वतंत्र मुद्राएं होनी चाहिए थी। ऐबक की कोई स्वतंत्र मुद्रा नहीं है। आगे चल करके चौदहवीं शताब्दी में आप देखेंगे कुतुबुद्दीन इब्न बतूता जो है वो भारत आएगा और उसने कुछ दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों की एक लिस्ट तैयार करी है। दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों के उस लिस्ट में qutubuddin aibak का नाम नहीं है। फिर आगे चल करके दिल्ली सल्तनत में ही एक तुगलक वंश आएगा और तुगलक वंश में एक प्रसिद्ध शासक होंगे फिरोज शाह तुगलक। उन्होंने शुक्रवार को खुतबे के लिए एक दिन नियुक्त किया और उसमें तमाम सारे मुस्लिम शासकों का नाम रखा जो दिल्ली सुल्तान शाही के क्रम में आते थे। उस लिस्ट में भी qutubuddin aibak का नाम फिरोज शाह तुगलक ने नहीं रखा। ऐसे महत्वपूर्ण अकाउंट्स में qutubuddin aibak का नाम ना शामिल होना, इसके अलावा qutubuddin aibak का दिल्ली के बजाय लाहौर से शासन करना, इसके अलावा qutubuddin aibak का अभी तक दास बने रहना और इसके अलावा qutubuddin aibak की सुल्तान शाही को जो खलीफा हैं उनकी मान्यता न मिल पाना, ये तमाम सारी चीजें हैं जो इस बात का समर्थन कर बैठती हैं कि ऐबक ने निस्संदेह एक स्वतंत्र, एक सेपरेट हिंदुस्तान में मुस्लिम साम्राज्य को की शुरुआत करी, पर एज अ गवर्नर करी होगी शायद, एज अ सुल्तान नहीं। पर शुरुआत इसने करी है तो इसको शासक कैसे ना माना जाए, ये भी एक बात है। आपका इस पे क्या मानना है, आपके इस पे क्या विचार हैं? क्या आप अपने दृष्टिकोण से या आपने पहले भी जो चीजें पढ़ी होंगी या जो मैंने आपको चीजें बताई, क्या उस दृष्टिकोण से आपको क्या लगता है कि क्या जो qutubuddin aibak है उसको दिल्ली सल्तनत का पहला शासक माना जाना चाहिए, पहला सुल्तान माना जाना चाहिए या नहीं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। जाने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं धमाका सेल जो है वो अभी भी चल रहा है। 31 तारीख इस धमाका सेल की लास्ट डेट है।
और 31 तारीख है आज ही। आज अगर आप इस बैच में एडमिशन ले लेते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा यदि अगर आप virad लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे। इसलिए आज का दिन जाना नहीं चाहिए आपके हाथ से। पच्चीस हजार नौ सौ निन्यानवे में आप एडमिशन ले लीजिए। और एडवाइस करूंगा मैं कि इस P2I बैच के साथ ही एड ऑन करा लीजिए अपना ऑप्शनल, और ऑप्शनल जो है वो पहले ही डिसाइड कर लीजिए, जिससे कि आपको कुछ भी, तो देखिए तीन चीजें होती हैं, प्री, मेंस, और मेंस में जीएस होता है और इसके अलावा ऑप्शनल होता है। तो प्री और मेंस की जीएस तो हम आपको प्रिपेयर करा रहे हैं, किसमें, P2I में। ऑप्शनल ले लीजिए आप तो वो भी आपका कवर हो गया। फिर होती हैं बुक्स, बुक्स भी हम आपको दे रहे हैं। फिर होता है इंटरव्यू, इंटरव्यू भी हम आपको दे रहे हैं। So separately what you have to purchase that is optional only. And I advise कि आप इसको कॉम्बो में खरीदेंगे तो आपको इसमें मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप सेपरेटली खरीदें, खरीदना चाहते हैं तो भी ऑप्शनल मिलेगा आपको चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे में, चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे से भी कम में मिलेगा यदि अगर आप एक साथ यहां पर परचेज करेंगे virad लाइव कोड के साथ। ये चीज आपको ध्यान रखना है। वैसे मैं आपको बता दूं कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिंदी साहित्य और PSIR, ये चार प्योर हिंदी के ऑप्शनल्स आपके लिए शुरू हो चुके हैं। इंग्लिश के भी ऑप्शनल्स आपके पास चल रहे हैं। आप जिस भी ऑप्शनल में चाहें एडमिशन ले सकते हैं, जिस भी P2I के कोर्स में चाहें एडमिशन ले सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश जिसमें भी आपको लेना है। और यहां आप सब जगह पर virad लाइव कोड का इस्तेमाल करके मैक्सिमम डिस्काउंट को हासिल कर सकते हैं। रही बात कि इस लेक्चर की पीडीएफ आपको कहां से मिलेगी, तुरंत जुड़ जाइए हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, और हमारा टेलीग्राम है virad dubey। इसके अलावा आप हमसे सोशली कनेक्ट हो सकते हैं इंस्टाग्राम पर। इसके अलावा virad dot dubey at the rate study I Q dot com पर आप हमें ईमेल करके अगर आप कोई बात करना चाहते हैं ऑफिशियली तो अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दीजिए, मैं या मेरी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे। आपकी जो भी सुविधा असुविधा है उसको सुविधा में कन्वर्ट करने का प्रयास करेंगे। इस उम्मीद के साथ कि आपको ये लेक्चर्स पसंद आ रहे होंगे और अच्छा लगेगा यदि अगर आप इन्हीं लेक्चर्स को इसी तरीके से प्रैक्टिस सेशन के साथ अपनी शानदार तैयारी के साथ जोड़ सकें तो उसके लिए आपको हमारे पेड बैच में जुड़ना होगा। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यूट्यूब अगर इस तरीके का है तो पेड बैच किस तरीके का हो सकता है। तो मेरा रिकमेंडेशन है कि आप जरूर इस न्यूनतम शुल्क के साथ में हमारे पेड बैचेस से जुड़ें, जहां पर आपको डेडिकेशन के साथ पढ़ाया जाएगा। निरंतर नियमित क्लासेस आपको वहां पर मिलेंगी। शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.